नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Aratrik में। दोस्तों ओ जैसे कि मैंने लक्ष्मी नारायण पूजा जो माघी पूर्णिमा के दिन आप करेंगे उस बारे में तो मैंने आपको बता दिया है, पर बहुत सारे लोग ये भी सवाल करते हैं ये और आ, मैंने जो आसपास अपने लोगों से पूछा है इस विषय में तो उनका कहना है कि वैसे लक्ष्मी नारायण पूजा तो एक बात हो गई, पर जो सत्यनारायण की कथा या फिर सत्यनारायण की व्रत जो इस दिन की जाती है तो उसे किस समय करना चाहिए और उसे किस तरीके से करना चाहिए, और अगर थोड़ा वो विधि जो है वो थोड़ा सरल होगा तो वो अच्छा होगा सभी के लिए, क्योंकि वो सभी कर पाएंगे और उसके साथ साथ तो हर किसी के अपने नियम और अपने एक तरीके जुड़ते ही हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पहली बात मैं कह देता हूँ कि मैं ज़्यादातर आपको जो भी सारे विषय बताता हूँ वो स्मार्त मत से होता है, यानी कि स्मार्त विधि विधान के अनुसार होता है। तो बहुत सारे स्मार्त विधि विधान जो है ना, जैसे वैष्णव स्मार्त विधि विधान है, शाक्त स्मार्त विधि विधान है, तो हर इस विधि विधान के साथ जो है ना उसके प्रदेश की संस्कार और परिवार के संस्कार जो है ना वो जुड़ जाते हैं। तो आप इस चीज़ को फॉलो करने के साथ साथ अगर आप अपने परिवार के, अपने कुल के, अपने जो प्रदेश के जो संस्कार है अगर उसे आप लागू करते हैं तो इस तरह की किसी भी प्रकार की ये विषय अपनी मन में मत रखिएगा कि इसके साथ इसे जोड़ा जा सकता है या नहीं। बिल्कुल जोड़ा जा सकता है, आप अगर अपनी मन में भक्ति भाव रखते हैं तो। तो स्मार्त विधान यानी कि शास्त्र विधान के साथ साथ जो है दोस्तों, उसके साथ साथ आपके परिवार और प्रदेश के जो वो नियम होते हैं, जो कि लौकिक नियम होते हैं, उसे भी आप अगर उसके साथ जुड़ते हैं तो उस पूजा में जो है ना एक बहुत अच्छी संपूर्णता आती है, क्योंकि हर तरह की चीज़ें जब जुड़ जाते हैं ना पूजा के साथ, तभी जाकर एक पूजा जो है ना पूरी तरीके से संपूर्ण होती है। तो इसे लेकर बहुत सारे लोगों के मन में कन्फ्यूजन है, बहुत सारे लोगों ने मुझे मेल भी किया है, तो इस विषय को मैंने यहाँ पर क्लियर कर दिया, यानी कि इस विषय को लेकर मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। और अगर आपको इस विषय में और ज़्यादा जानकारी चाहिए या फिर कुछ, आप मुझे कमेंट्स करिएगा, मैं दूसरा वीडियो इसके ऊपर बता बनाऊंगा। तो आज हमारा जो विषय है सत्यनारायण की पूजा, तो स्मार्त विधि के मत के अनुसार कहता है एक कि जब आप लक्ष्मी नारायण की पूजा कर रहे हैं तो वो प्रदोष यानी कि संध्याकालीन पूजा होना चाहिए, यानी कि माँ लक्ष्मी के साथ जब आप श्री नारायण की पूजा कर रहे हैं तो उसे जो है ना संध्या की समय करना ही सबसे उत्तम माना जाता है आठ बजे से पहले, क्योंकि आठ बजे के बाद का जो समय होता है वो रात्रिकालीन समय माना जाता है। इसलिए आठ बजे से पहले जो है ये संध्या की जो पूजा होती है उसे अगर आप करते हैं तो ये सबसे अच्छा होता है।
पर अगर आप जो है सत्यनारायण की पूजा कर रहे हैं या अपनी की केवल जो है श्री नारायण की पूजा आप रख रहे हैं, उनके कथा रख रहे हैं, तो उसके लिए जो है ना दोस्तों आपको उदया तिथि में ये जिस दिन जो है पूर्णिमा होगी उसी दिन आपको सुबह के समय करना चाहिए, क्योंकि ये पूजा जो है ये संध्या के समय नहीं, ये सुबह के समय होता है। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि वो संध्या के समय भी करते हैं। वैसे बहुत से प्रदेश में ये नियम भी है, पर आ, मैं आपको कहूँगा कि आ, हमारे ये जो आम यानी कि हम लोग जैसे कि हमारे यहाँ प्रदेश आ, हर प्रदेश और हर जगह पर जैसे अलग-अलग नियम तो होते हैं, पर अगर एक मत के अनुसार चले कि सत्यनारायण की पूजा कब करनी चाहिए तो इसका असहज और सरल उत्तर यही होगा कि ये आपको सुबह के समय यानी कि उदया तिथि में ए, या फिर सुबह के समय जिस दिन जो है पूर्णिमा रहेगी उसी दिन आपको ये पूजा करनी चाहिए। सत्यनारायण पूजा जो है ना ये बहुत ही सहज और सरल पूजा है। वैसे आजकल तो इसके एक किताब भी आपको बाजार में मिल जाते हैं, तो इसके कथा पढ़ के आप खुद भी इस पूजा को कर सकते हैं, या फिर आप अपने आचार्य जी को या फिर पुरोहित या फिर किसी ऐसे जो वो पूजा आरती करते हैं इस ऐसे व्यक्ति को बुलाकर जो है आप अपनी पूजा आरती संपन्न करने के साथ साथ कथा भी सुन सकते हैं। पर मैं कहूँगा कि आप अगर खुद ये आयोजन करेंगे, खुद ये पूजा आरती करेंगे और ये कथा सुनेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। भोग में यहाँ पर बहुत सारे लोगों का एक कन्फ्यूजन रह जाता है कि भोग में हम जो चीज़ चढ़ा रहे हैं, यानी कि बहुत सारे लोग शीला वगैरह चढ़ा नहीं पाते जो कि सत्यनारायण पूजा की मेन वस्तु कहा जाता है। तो मैं आपको कहूँगा कि अगर आपको किसी भी प्रकार की ऐसी चीज़ों को चढ़ाने में कोई समस्या हो रही है तो आप श्री नारायण को जो है ना इस दिन तुलसी दल चढ़ा दीजिए और उसके साथ साथ जो है ना आपको गुड़ के बतासे जो है, गुड़ के बतासे जो है वो कम से कम 250 ग्राम का होना चाहिए, यानी कि कम से कम 250 ग्राम आप गुड़ के बताशे जो है ना वो आप सत्यनारायण पूजा में इस्तेमाल करिए। तो ये अगर आप करते हैं ना दोस्तों तो इससे क्या होता है, आपको अलग से अगर कोई भोग प्रसाद अगर आप नहीं चढ़ा रहे हैं, कोई फल वगैरह शीला वगैरह ये आप अगर नहीं चढ़ा पा रहे हैं तो भी कोई समस्या इसमें नहीं होती है। वैसे बहुत सारे लोग जो है ये दूध भी जो है इस समय भगवान को अर्पण करते हैं इस पूजा में, यानी कि दूध और बतासे ये जो है एक साथ वो एक शरबत की तरह या फिर किसी गमले में जो है उसमें ही छोटा सा कटोरी में ही दूध के साथ बताशे और तुलसी दल जो है वो भगवान को अर्पण करते। तो अगर आप चाहते हैं तो उस तरीके से भी आप पूजा कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, धूप पूजा तो हर पूजा पे वैसे कॉमन होता है, पर अगर आप सिर्फ सत्यनारायण की पूजा कर रहे हैं तो उसमें सूखे जो तुलसी के पत्ते होते हैं या फिर जो तुलसी के काष्ठ होते हैं उसे अगर आप जो है गाय के शुद्ध घी से जलाते हैं और उसमें नारियल के छिलके भी जलाते हैं और उसके साथ साथ उसमें ये राल और गुग्गुल का अगर आप प्रयोग करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा होता है।
और अगर आप हरी चंदन यानी कि पीले जो चंदन मिलते हैं उसका पाउडर भी आजकल मिल जाता है बाज़ार में, तो उससे अगर आप भगवान को इस दिन धूप करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। इस दिन आप भगवान नारायण की पूजा में जो है सरसों के तेल यानी कि पीले वस्तु का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करिएगा। अगर आप आ, मतलब घी के दीपक से आरती नहीं कर पा रहे हैं, वैसे तो घी के दीपक से आरती करना ही सबसे ज़्यादा सही होता है, पर अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आप सरसों के तेल यानी कि पीले रंग के तेल का इस्तेमाल करके ही आप जो है भगवान श्री नारायण के लिए आरती के दीपक प्रस्तुत करिएगा और उसी से जो है ना आपको आरती करना चाहिए। भगवान श्री नारायण को जो है बहुत सारे लोग सफ़ेद चंदन का ही केवल टीका लगाते हैं, पर मैं आपको कहूँगा कि अगर आप विष्णु पूजन कर रहे हैं या फिर लक्ष्मी नारायण पूजन कर रहे हैं तो उसमें आपको जो है ना हरी चंदन यानी कि पीले चंदन का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि पीले चंदन ही सबसे ज़्यादा सही होता है। और एक कन्फ्यूजन यहाँ पर रहता है कि जब लोग विष्णु पूजन करने के विषय में कहते हैं तो विष्णु पूजन करने में बहुत सारे लोग कहते हैं कि उसमें अक्षत का इस्तेमाल करें या नहीं करें। बहुत सारे लोग जो है वो सफ़ेद तिल का इस्तेमाल भी करते हैं। तो मैं यहाँ पर एक विषय क्लियर कर देता हूँ, मैंने जितने भी सारे विष्णु उपासक हैं जो वैष्णव है उनसे इस विषय में बात कर कर जहाँ तक मैंने जाना है तो उनका कहना है और उनका मत है कि कभी भी चावल यानी कि अक्षत जो है, चावल का अक्षत जो है वो कभी भी शालग्राम के ऊपर नहीं चढ़ाना चाहिए। यानी कि ये आपको कभी भी सफ़ेद अक्षत जो है वो आपको जो है ये शालग्राम के ऊपर नहीं चढ़ाना चाहिए। आ, इसका क्या कारण है ये तो वो बता नहीं पाए हैं पूरी तरीके से, पर अगर आप जो है फ़ोटो में पूजा कर रहे हैं, अगर आप जो मूर्ति में और कलश में नारायण जी की पूजा कर रहे हैं तो उसमें आप जो है अक्षत का उपयोग बिल्कुल कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा अच्छा होता है अगर आप पीले रंग के अक्षत से जो है ना श्रीहरि नारायण की पूजा करें और उसमें थोड़ा सा गंध यानी कि जो है पीले चंदन जो है उसे भी आप अगर मिला लेते हैं दोस्तों तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो इस विषय को आप क्लियर रखिएगा कि अक्षत चढ़ाने के विषय में जो मनाही है विष्णु पूजा में वो केवल जो है ये दोस्तों वो शालग्राम पूजन के लिए ही कहा गया है। वो आप जब फोटो में पूजा कर रहे हैं यानी कि शालग्राम के ऊपर आपको अक्षत नहीं चढ़ाना है कभी भी, पर अगर आप फोटो में पूजा कर रहे हैं, आप मूर्ति में पूजा कर रहे हैं तो आप अक्षत चढ़ा ही सकते हैं। आपको आरती करना है धूप दीप से या फिर पंचोपचार से अगर आप आरती कर पाते तो बहुत ही अच्छा होता है। शंख जल से ये अगर आप आरती कर पाते हैं इस दिन तो बहुत ही अच्छा होता है। और कथा जब आप सुनेंगे दोस्तों तो आपको खाली हाथ कथा नहीं सुनना है। उस दौरान आपको अपने हाथ में ये जो है ना थोड़ा सा अक्षत, थोड़ा सा तुलसी के पत्र और जो है पुष्प अपने हाथ में ज़रूर रखना चाहिए। आरती के बाद जो है दोस्तों आप जब आरती करेंगे यानी कि धूप दीप से आप आरती करेंगे तो धूप दीप से आरती के बाद जो है आप सभी को जो है प्रसाद स्वरूप उस धूप दीप के शिखा को जो है ना वो सब में पहले बांटना चाहिए। उसके बाद ही खान पान के जो भी प्रसाद आप चढ़ा रहे हैं वो आप लोगों में बांटिए। यानी कि जो है एक ही दोस्तों वो आप अगर जो है ए फल चढ़ा रहे हैं, शीरा कुछ भी चढ़ा रहे हैं, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पहले ही जो लोग उपस्थित होते पहले ही धूप दीप आरती हो गई उसे बांटने लगते या फिर चरणामृत जो है वो बांटने लगते। आप चरणामृत ही बांटिए, कोई समस्या नहीं है उसमें, पर पहले आप जो धूप दीप से जो आरती हो गई है वो भी प्रसाद बन जाता है। तो उस प्रसाद को सबसे पहले उस शिखा को वो जो है ना सबके पास पहले लेकर जाइए, उसके बाद जो भी दूसरे चीज़ें हैं उसे आप लेकर जाइए और लोगों में आप प्रसाद स्वरूप बांटिए। दोस्तों इस बात का खास ध्यान रखिए। और इस दिन जो तुलसी पत्र आप भगवान को चढ़ाएंगे उस तुलसी पत्र को भी जो है ना प्रसाद के रूप में हर किसी को आप दीजिए और किसी को ये बोल दीजिए एक कि तुलसी पत्र को चबाना नहीं है, उसे जो है आप पानी के साथ, बहुत सारे लोग वैसे तो नहीं ले पाते, खा पाते, तो वो पानी के साथ भी ये पी सकते हैं। तो इसलिए जो है तुलसी पत्र को, प्रसाद के तुलसी जो पत्र होते हैं उसे कभी भी चबाना नहीं चाहिए, इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए दोस्तों। और दोस्तों वो एक बात मैं आपको यहाँ पर और कह देता हूँ कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि NarayanPuja होती तुरंत जो है कलश वगैरह ये सब कुछ हटा देता है। तो मैं आपको कहूँगा कि ये आप जो है उस दिन कलश को मत हटाइए, यानी कि आप जो सुबह अगर सत्यनारायण जी की पूजा कर रहे हैं तो संध्या के समय भी संध्या धूप दीप करके उनकी आरती कर लीजिए। और दूसरे दिन जो है ना सुबह ए, आ, के समय यानी कि ये नौ बजकर सत्ताईस मिनट के पहले जो है एक बार अगर आप आरती करके उस घट को विसर्जन कर पाते तो ही ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि आ, आपने बस तुरंत पूजा कर लिया और उसके बाद घट को हटा दिया तो ये पूरी तरीके से यानी कि कलश हटाना आ, उसी दौरान मुझे नहीं लगता कि ये पूरी तरीके से सही होता है। हमने भगवान के आवाहन की तो कम से कम एक दिन जो है भगवान हमारे साथ पूरे रहे। आ, वैसे तो भगवान हमारे साथ प्रतिदिन ही रहते, पर प्रतिभात्मक प्रतीकात्मक रूप में जब हमने उनकी प्रतिष्ठा की है उस दिन के लिए, तो उस दिन कम से कम संध्या की धूप दीप आरती हम लोग कर ले और आ, सब लोग मिलकर जय जगदीश हरे ये गाते हुए उनकी आरती वंदन करें। उसके बाद दूसरे दिन हम विसर्जन कर ही सकते हैं आराम से। तो इसलिए बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। और इन सारी चीज़ों में ना भक्ति भावना की ये ज़्यादा महत्व होती है, क्योंकि ये बहुत सारे लोग क्या करते हैं केवल विधि मानकर चलते, तो इसमें विधि नहीं बल्कि ये जैसे कि हमारे घर में अगर कोई अतिथि आते तो हम क्या उन्हें रात का खाना खिलाए बिना ही ये उन्हें ये जो है विदा करना चाहेंगे कभी। तो इसी तरीके से भगवान के प्रति भी यही भावना हमें हमेशा रखना चाहिए दोस्तों। तो इस तरीके से जो है ना आपको सत्यनारायण जी की पूजा करनी चाहिए। और इस दिन आपको घर में चावल भी नहीं पकाना चाहिए। इस दिन आप अगर हो सके तो आप पूरी सब्जी ये सब कुछ बनाइए, आप हलवा बनाइए, आप अगर हो सके तो इस दिन चावल को नहीं खाइए। तो इस तरीके से आप जो है सत्यनारायण जी की पूजा इस माघी पूर्णिमा के दिन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप अपने घर पे किसी और नियम से करते हैं या फिर आपके प्रदेश के हिसाब से कुछ और नियम पालन करते हैं आप इस पूजा के लिए, तो आप मुझे कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर बताइए। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं और यहाँ पर दिए गए जानकारी आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में नए किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।